स्वागत है आप सभी का मेंस में हम बात कर रहे हैं पुझेसिव नेचर के बारे में एक कॉलर है हमारे साथ निखिल दिल्ली से निखिल कहें निखिल के आप हमें सुन सकते हैं जी कहें सवाल पूछे मेरे कॉशन यह है कि यह ना जैसे आपसे एक इस पहले से कॉलर आई की तो मैंसे भी कोई बात करता है मैं सब के साथ पॉजिटिव चलता हूं बिल्कुई पॉजिटिव बाकि मेरे मतलब फ्रेंड सरकल या कहीं पे भी मेरे कोई कुछ डांट ता या कुछ कहता है तो मैं भी जो दिन तक सोच्टा ही रहता है उससर टैंसो हों अंदर एंदर कोई बात मैं सभाता हों यह कांदा नमे यह अभी आपके साथ यह जो निखल ने अभी प्रॉल्म बताई यह निखिल के साथ जब से भी हो रह और इसका कारण सिरफ यह है के के वो जब शुरूआत हुई जब भी उसकी शुरूआत हुई तब से उसने अपने आपको इतना ज्यादा रिजर्व कर लिया है कि वो अंदर ये अंदर भरता चला जा रहा है अब solution ये है कि इसको अगर ये release नहीं करेगा, अगर ये उस चीज को नहीं समझेगा, तो ये एक बिमारी का रूप ले लेगी, जैसे कि उसने अभी बोला कि वो depression में जा रहा है, अभी depression में जाएगा धीरे धीरे फिर उसको heart की problem की तरफ बढ़ सकता, यहां तक कि brain से related भी problems आ इलाज नहीं करेंगे, तो ये आगे जाके बढ़ेंगे, तो निखिल जी जरूरत है आपको अपनी गलतियों पर और जो भी कमियां आपके दोस्त आपको बताते हैं, उनके को नजर अंदास करें, अपनी ताकत को पहचाने और उनी ताकत के साथ positively आगे बढ़ते रहें, कमि इनकी possessive nature है, या over possessive nature है, उनको आप वो देखेंगे, वो जेंट्स जो है, अपने केरियर में भी तरक्की नहीं कर पाते, क्योंकि वो चीज वो फिर अपने colleagues के साथ भी होती है, उनके, professional insecurity बिल्कुल होगी, अपने business में भी उनके साथ वो problem आएगी, अपने partners के साथ भी वो उस तरह साथ टीट कर रहे होंगे, वो चीज ऐसा नहीं है, कि सिरफ वो family तक है, ऐसा नहीं है, क्या कहीं न कहीं ये jealousy में भी तबदील हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है jealousy में भी, ultimately जब एक worst position पर जाएगी, तो jealousy में convert हो जाएगी, जैसे कि मैंने भी पहले बताया है, कि बिमा जैसे कि parents हैं, अगर वो बच्चे में ये चीज देख रहे हैं, यानि अगर मन साफ रहेगा, मन स्वच रहेगा, तो आपके विचार भी स्वच रहेंगे, बिल्कुल, एक caller है हमार साथ, विनोध, विनोध कहें, विनोध सवाल पूछे, जी मैं विनोध बोल रहा हूँ, वि जब मैं फाइनल एर का स्टुडेंट हूँ, और मुझे जो भी कुछ याद करता हूँ, वो सब भूल जाता हूं तुबह, तो मेरी यादा कुछ हैसे ही है, तो उसके लिए मुझे कुछ लाज बताईए, कुछ पूछना चाहेंगा आप इंसे, विनोध जी, ये कब से महसू यही सजेस्ट करूँगा, यह प्रॉब्लम की अभी आप यह समझ लीजिए कि शुरुवात है, और अगर अभी से आप इसको कंट्रोल कर लें, तो मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छे आपके लाइफ में रिजल्ट आएंगे, आगे आपने केरियर की शुरुवात करनी हैं तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, और इसको सिरफ इसका सोलूशन जो है वो आपके लिए EFT में है, जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, EFT ही एक ऐसा बेस्ट टूल है, जिसमें आपको इंस्टेंट रिजल्ट मिलेंगे, तो आप अपने नजदीक किसी EFT एक्सपर्ट से मिलें, और उनसे इसकी टेकनिक को सीखें, या उनसे टीटमेंट लें, और आप देखेंगे बहुत जल्दी आप इस चीज से बाहर निकलाएंगे, क्योंकि यह भी शुरुआत है, अगर विग्निंग स्टेज पर हम किसी चीज को पकड़ लेंगे, तो बह तो बहुत जाएं सभी टेंशन को, और खुश रखने की कोशिश करें अपने आपको भी और अपने परिवार को भी, कल हम बात करेंगे, अटेंशन, डेफिशिट, हाइपर एक्टिविटी डिस ओर्डर के बारे में, मेंस को अगर आप कोई भी जानकारी, कोई भी सुझाव देना चाहते हैं, तो इमेल कर सकते हैं, mens at pragyatv.com पर, तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए good night and take care. कर दो मिलते हैं